नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बिहार समाचार में। तो चलिए बिहार की 10 प्रमुख बड़ी खबरों के बारे में जानते हैं। तो खबरों की ओर रुख करने से पहले आपसे अनुरोध है कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और अगर आपके मन में कोई सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, और वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक अवश्य करें। बिहार में मिले कोरोना के तीन सौ पचासी नए मरीज, राज्य में पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा पहुंचा दो लाख तीस हजार छह सौ बत्तीस। बिहार में कोरोना संक्रमण की रफ्तार अब धीमी हो गई है, लेकिन इसके बावजूद भी हर रोज हजारों की संख्या में पॉजिटिव मरीज मिल रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग की ओर से ताज़ा अपडेट जारी की गई है। इस अपडेट के मुताबिक बिहार में तीन सौ पचासी लोग कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। इसके साथ ही राज्य में कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़कर दो लाख तीस हज़ार छः सौ बत्तीस हो गई है। बिहार में फिलहाल पाँच हज़ार आठ सौ कोरोना के एक्टिव मरीज हैं। राजधानी patna में कोरोना का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। राजधानी patna में एक बार फिर से सबसे ज़्यादा संतानवे नए मामले सामने आए हैं। रविवार को जारी ताज़ा अपडेट के मुताबिक बिहार के विभिन्न जिलों से तीन सौ पचासी नए मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही राज्य में कोरोना मरीजों का आंकड़ा दो लाख तीस हज़ार छः सौ बत्तीस हो गया है। बिहार के लोगों के लिए खुशी की बात तो ये है कि महज 24 घंटे के भीतर चार सौ बासठ कोरोना मरीज स्वस्थ हुए हैं। इसके साथ ही ठीक होने वाले मरीजों की संख्या दो लाख के करीब हो गई है। राज्य में अब तक कुल दो लाख तेईस हज़ार छः सौ पंद्रह मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। सत्रहवीं विधानसभा का पहला सत्र सोमवार यानी आज से सेंट्रल हॉल में चलेंगी कार्यवाही। बिहार में चुनाव संपन्न होने के बाद सत्रहवीं विधानसभा अस्तित्व में आ चुका है और अब सोमवार यानी आज से सत्रहवीं विधानसभा का पहला सत्र शुरू होगा। सोमवार को सुबह ग्यारह बजे विधानसभा की कार्यवाही शुरू होगी। विधानसभा भवन में स्थित सेंट्रल हॉल में सदन की कार्यवाही चलेगी। सदन की कार्यवाही शुरू होने के साथ सबसे पहले सदन सचिव राज्यपाल की तरफ से नए सदस्यों के शपथ ग्रहण को लेकर संबंधित आदेश को पढ़ेंगे और उसके बाद प्रोटेम स्पीकर नए सदस्यों को सदन की सदस्यता की शपथ दिलाएंगे। पूर्व मुख्यमंत्री और विधानसभा के मौजूदा सदस्य जीतन राम मांझी प्रोटेम स्पीकर की भूमिका में होंगे। जेडीयू सांसद ललन सिंह को अस्पताल से मिली छुट्टी, प्रदेश उपाध्यक्ष की कोरोना से मौत। कोरोना की चपेट में आए जेडीयू के सांसद ललन सिंह को अस्पताल से छुट्टी मिल गई है। सांसद ललन सिंह कोरोना संक्रमित होने के बाद patna एम्स में भर्ती कराए गए थे, लेकिन अब सेहत में सुधार होने के बाद उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया है। जनता दल यूनाइटेड के लिए यह अच्छी खबर है, लेकिन बुरी खबर यह है कि पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष प्रोफेसर महेंद्र प्रसाद सिंह की मौत कोरोना वायरस की वजह से हो गई है। जेडीयू के प्रदेश उपाध्यक्ष प्रोफेसर महेंद्र प्रसाद सिंह मधुबनी जिले के रहने वाले थे। वह लंबे अरसे से पार्टी के साथ जुड़े हुए थे। उनके निधन पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शोक संवेदना व्यक्त की। पिछले दिनों तबीयत खराब होने के बाद महेंद्र सिंह का लगातार इलाज कराया जा रहा था, लेकिन आखिरकार उनकी मौत हो गई। वहीं बीजेपी के वरिष्ठ नेता डॉक्टर सीपी ठाकुर का अभी भी इलाज चल रहा है। कोरोना संक्रमित होने के बाद डॉक्टर सीपी ठाकुर patna एम्स में भर्ती कराए गए हैं और फिलहाल उनकी स्थिति स्थिर बनी हुई है। patna में कोरोना की वजह से शनिवार को कुल पाँच लोगों की जान गई है और 20 दिनों में patna के नवासी लोग कोरोना से मारे गए हैं। डिप्टी सीएम तारकिशोर प्रसाद उम्र विवाद में पड़े, पिछले कई चुनावों में अलग अलग दी जानकारी। बिहार के नए उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद की उम्र को लेकर नया विवाद खड़ा हो गया है। भारतीय जनता पार्टी ने इस बार नई सरकार में अपने कोटे से दो डिप्टी सीएम बनवाए हैं। मुख्यमंत्री के बाद दूसरे नंबर पर तारकिशोर प्रसाद सरकार में हैं और उनकी उम्र को लेकर ही यह विवाद खड़ा हुआ है। दरअसल तारकिशोर प्रसाद ने साल 2005 से लेकर 2020 तक के चुनाव के दौरान जो एफिडेविट दिया है, उनमें उनकी उम्र को लेकर कई सवाल खड़े हो रहे हैं। तारकिशोर प्रसाद की तरफ से दिए गए हलफनामे में उनकी उम्र को लेकर एकरूपता नजर नहीं आती। दरअसल 2005 के विधानसभा चुनाव में उन्होंने जो हलफनामा दिया था, उसके मुताबिक उनकी उम्र 48 साल बताई है, जबकि साल 2010 के विधानसभा चुनाव में उनके हलफनामे के मुताबिक उम्र उनचास साल बताई गई है। साल 2015 के विधानसभा चुनाव में तारकिशोर प्रसाद की उम्र हलफनामे के अंदर बावन साल बताई गई है, जबकि इस बार चुनाव में उनकी उम्र चौंसठ वर्ष बताई गई है। विवाद इसी बात को लेकर खड़ा हुआ है कि साल 2005 से लेकर 2020 तक के बीच तारकिशोर प्रसाद की उम्र में एकरूपता क्यों नहीं रही। छठ खत्म होते ही एक्शन में आरजेडी के हारे हुए कैंडिडेट शक्ति सिंह यादव सोमवार को कोर्ट का रुख करेंगे। विधानसभा चुनाव में मामूली अंतर से हारने वाले आरजेडी के कैंडिडेट अब कोर्ट का दरवाजा खटखटाने जा रहे हैं। छठ पूजा खत्म होने के बाद आरजेडी के हारे हुए उम्मीदवार अब न्यायालय का रुख करेंगे। हिलसा विधानसभा सीट से नजदीकी लड़ाई में मात खाने वाले पूर्व विधायक शक्ति सिंह यादव सोमवार को patna हाईकोर्ट में एक याचिका दायर करेंगे। बता दें कि हिलसा विधानसभा सीट से आरजेडी प्रत्याशी शक्ति सिंह यादव मात्र 12 वोटों से जेडीयू उम्मीदवार से हार गए थे, जिसके बाद उन्होंने कहा था कि उन्हें जानबूझकर हराया गया है। बता दें कि महागठबंधन के 21 प्रत्याशी मामूली अंतर से चुनाव में हार गए थे, जिसमें आरजेडी के 14, सीपीआई माले के तीन, सीपीआई के वन और कांग्रेस पार्टी के तीन उम्मीदवार शामिल हैं। काउंटिंग के बाद तेजस्वी यादव ने मामूली वोट से हारे सभी उम्मीदवार को कोर्ट जाने की बात कही थी। महंगी होगी बिजली, 20 फीसदी तक दर बढ़ाने की तैयारी में जुटी कंपनी। बिजली उपभोक्ताओं को एक बार फिर से झटका लगने वाला है। 1 अप्रैल 2021 से बिजली महंगी होगी। इसके लिए 10 से 20 फीसदी तक बढ़ोतरी का प्रस्ताव बिजली कंपनी तैयार कर रही है। अधिकारियों के अनुसार 30 नवंबर तक वित्तीय वर्ष 2021-22 और north Bihar power distribution company प्रस्ताव जमा करेगी।
अभी तक प्रस्ताव पर अंतिम निर्णय नहीं लिया गया है। प्रस्ताव देने का अंतिम डेट 15 नवंबर था, लेकिन प्रस्ताव तैयार नहीं होने के कारण बिजली कंपनी ने 15 दिन का अतिरिक्त समय देने का अनुरोध किया है। बता दें कि विद्युत विनियामक आयोग नॉर्थ बिहार पावर डिस्ट्रीब्यूशन सहित सभी पांच कंपनियों के खर्च और राजस्व का आकलन करती है। इसके साथ ही सभी श्रेणी के उपभोक्ताओं और उपभोक्ताओं के संगठनों से सुझाव लेती है। इसके बाद सभी जगह पर जन सुनवाई की जाती है। अंतिम जन सुनवाई आयोग के कोर्ट रूम में होती है। इसके बाद दर पर आयोग के अध्यक्ष और सदस्य अपना फैसला सुनाते हैं। फैसले के अनुसार उपभोक्ताओं और डिस्ट्रीब्यूटर कंपनियां बिल देगी। बीजेपी सांसद रमा देवी को हुआ कोरोना, आइसोलेशन वार्ड में गई। बिहार में चुनाव खत्म होने के बाद राजनेताओं के लगातार कोरोना संक्रमित होने का सिलसिला जारी है। बीजेपी सांसद रमा देवी कोरोना पॉजिटिव हो गई हैं। रमा देवी ने खुद ट्वीट करते हुए इसकी जानकारी दी है। रमा देवी sheohar से बीजेपी के सांसद हैं और पिछले दिनों उनकी तबीयत खराब हो गई थी। रमा देवी ने तबीयत खराब होने के बाद जब कोरोना की जांच कराई तो रिपोर्ट पॉजिटिव आई और रमा देवी डॉक्टरों की सलाह पर होम आइसोलेशन में चली गई। रमा देवी ने ट्वीट करते हुए खुद इसकी जानकारी दी है और यह भी कहा है कि जो भी उनके संपर्क में पिछले दिनों आए हैं वह अपना कोरोना टेस्ट जरूर कराएं और अगर आवश्यकता हो तो अब मेरे संपर्क में आए लोग आइसोलेशन में भी जाएं। विधानसभा में घोटालों की शपथ ले तेजस्वी, नीरज बोले सदन में सच बोले नेता प्रतिपक्ष। नीरज कुमार ने कहा कि आज राजनीति का ऐसा दौर चला है कि आठवीं और नौवीं पास लड़के भी शिक्षा और रोजगार की बात करने लगे हैं। ऐसे लोगों को बिहार के शिक्षा का रोड मैप उठाकर देखना चाहिए। उन्होंने कहा कि पिछले पंद्रह सालों में बिहार की शिक्षा का स्तर काफ़ी सुधरा है और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में आगे भी कई सुधार होंगे। उन्होंने कहा, आरजेडी के नेता तेजस्वी यादव को विधानसभा की सदस्यता की शपथ लेते वक्त घोटालों की लिस्ट बतानी चाहिए। तेजस्वी यादव को विधानसभा में सदस्यता की शपथ लेते वक्त अपने ऊपर लगे भ्रष्टाचार के आरोपों के बारे में जानकारी देनी चाहिए। विधान परिषद की सदस्यता की शपथ लेने के बाद पूर्व मंत्री नीरज कुमार ने फिर तेजस्वी यादव पर हमला बोला है। मंत्री नीरज कुमार ने कहा कि राघोपुर से निर्वाचित तेजस्वी यादव को सदन की सदस्यता का शपथ अपने भ्रष्टाचार के कारनामों के साथ लेनी चाहिए। बीजेपी की महिला एमएलए से अपराधियों ने मांगी 25 लाख रुपए रंगदारी, नहीं देने पर जान से मारने की दी धमकी। बिहार में एनडीए की सरकार है, लेकिन उसके बाद भी बीजेपी की विधायक सुरक्षित नहीं है। बीजेपी की एक महिला विधायक से अपराधियों ने 25 लाख रुपए की रंगदारी मांगी है। यही नहीं, उसने पैसा नहीं देने पर जान से मारने की धमकी भी दी है। नरकटियागंज की नवनिर्वाचित बीजेपी विधायक रश्मि वर्मा को अपराधियों ने कॉल कर रंगदारी मांगी है। बताया जा रहा है कि विधायक रश्मि वर्मा मायके गोरखपुर से patna जा रही थी। इसी दौरान रास्ते में ही कॉल आया और उनसे पैसा मांगा और धमकी दी गई। उन्होंने कहा कि उनके साथ साथ परिवार को भी जान से मारने की धमकी मिली है। विधायक के मैनेजर मथुरा सिंह ने शिकारपुर थाना में केस दर्ज कराने के लिए आवेदन दिया है, जिसको लेकर एसडीपीओ ने बताया कि आवेदन मिला है, केस दर्ज कर मामले की छानबीन की जा रही है, जल्द ही आरोपी को गिरफ्तार किया जाएगा। अब बात करते हैं मौसम विभाग की, तो अगले 24 घंटे में फिर बदलेगा मौसम, ठंड बढ़ने की संभावना। देश भर में अब ठंड दस्तक दे चुका है। इसके साथ ही कई राज्यों में मौसम तेजी से बदल रहा है। उत्तर भारत के राज्यों में दिल्ली समेत अन्य राज्यों में तापमान में गिरावट की सिलसिला जारी है। वहीं विगत 24 घंटे की बात करें तो बिहार की राजधानी patna में उत्तर पश्चिमी हवा 10 से 15 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है। आसमान साफ रहने की वजह से दक्षिण बिहार के शहरों के तापमान में गिरावट देखने को मिली है। patna मौसम विज्ञान केंद्र के मौसम वैज्ञानिक जीशान अंसारी ने बताया कि 14 शहरों की सूची में सबसे कम न्यूनतम तापमान 8.8 डिग्री सेल्सियस गया में दर्ज किया गया है। वहीं patna का न्यूनतम तापमान दस दशमलव आठ डिग्री और भागलपुर का तेरह डिग्री दर्ज किया गया है। उत्तर बिहार में पूर्णिया का न्यूनतम तापमान चौदह दशमलव आठ डिग्री दर्ज किया गया है। तो आज की सुर्खियों में बस इतना ही। बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बने रहें हमारे साथ। धन्यवाद।